नमस्कार दोस्तों, मैं राजवीर सिंह आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके इस, इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज अपने बात करने वाले कम्युनिकेबल डिजीज़ के बारे में, जो कि अपने जानते हैं chicken pox के बारे में। chicken pox को अपने छोटी माता के नाम से भी जानते हैं। chicken pox एक हाईली कॉन्टाजियस डिजीज़ कंडीशन है। इस डिजीज़ कंडीशन के अंदर बात करें, जो पॉजिटिव एजेंट होता है वो वेरिसोला जोस्टर होता है। ये वेरिसोला जोस्टर एक प्रकार का वायरस है और ये डीएनए वायरस होता है। मोस्ट कॉमनली जो इसका ट्रांसमिशन मोड होता है वो होता है इसका एयरबोर्न और डायरेक्ट कांटेक्ट की वजह से ये स्प्रेड इजीली हो जाता है। इसका जो इंक्यूबेशन पीरियड है वो 14 से 16 दिन का होता है। इसका जो कम्युनिकेबल पीरियड होता है वो पीरियड हमारा डिजीज़ होने से एक से दो दिन पहले से स्टार्ट हो जाता है और डिजीज़ के चार से पाँच दिनों तक ये क्या करता है, कम्युनिकेबिलिटी करता है। एक पर्सन से दूसरे पर्सन में इजीली स्प्रेड हो सकता है इस टाइम इंटरवल के अंदर। यही क्या है पीरियड ऑफ कम्युनिकेबिलिटी। अब इसके साइन एंड सिम्टम्स की बात करें तो साइन एंड सिम्टम्स में हमारे को देखने को मिलते हैं इसके बॉडी पे रेसेस। रेसेस होते हैं, सुपरफिशियल देखने को मिलते हैं और सेंट्रिक प्यूबिक डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिलता है। मतलब कि ये सेंटर से स्टार्ट होते हैं और पेरिफेरी की तरफ ये स्प्रेड होते हैं। यहाँ पे अपने बात करें जो रेसेस फर्स्टली अपीयरेंस होते हैं फेस पर, फिर वो चेस्ट पर आते हैं, फिर बैक पे जाते हैं और फिर बोथ एक्सट्रीमिटीज अपर और लोअर एक्सट्रीमिटीज पे ये स्प्रेड हो जाते हैं। यहाँ पे जो रेसेस होते हैं वो म्यूकुलर होते हैं, पेपुलर होते हैं, पिस्टुलर देखने को मिलते हैं। ये कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं इस प्रकार के रेसेस के। यहाँ पे अदर साइन सिम्टम्स की बात करें तो स्लाइटली हमें फीवर देखने को मिलता है, मेलेज देखने को मिलता है, एनोरेक्सिया की कंडीशन देखने को मिलती है इस प्रकार के पेशेंट के अंदर। अब हम बात करें इसके डायग्नोसिस की, तो डायग्नोसिस में हमारे पास जो वेसाइकल फ्लूइड यानी कि जो रेसेस से फ्लूइड डिस्चार्ज हो रहा है उस डिस्चार्ज को हम कलेक्ट करते हैं और अंडर द माइक्रोस्कोप जो वायरस होता है उसके एग्जामिनेशन करते हैं। यही इसका एक कंफर्मेटरी डायग्नोसिस होता है। chicken pox का एक वैक्सीनेशन भी आता है जो कि लाइफ एटेन्यूएटेड वैक्सीन होता है। यदि इसके एक्सपोजर में कोई पेशेंट आता है तो इसकी प्रोफाइलैक्सिस जो ट्रीटमेंट होता है उस ट्रीटमेंट में हम वेरिसोला जोस्टर का जो इम्यूनोग्लोबिन इंजेक्शन होता है वो हम यूज़ में लेते हैं within seventy two hours after exposure. इसका जो डोज होता है वो 0.5 ml होता है। आईएम हम इसे यूज़ में लेते हैं, इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन होता है ये।
अब हम इसके कुछ प्रिकॉशंस की बात कर लेते हैं। तो हमें पेशेंट को एजुकेट करना है कि जो अपने क्लोथ वगैरह हैं वो किसी के साथ शेयर ना करें, जो बेड है वो भी किसी के साथ शेयर ना करें और टाइम टू टाइम उनके क्लोथ वगैरह को क्लीन करना है और साथ में ही पेशेंट के जो फेस वगैरह है उसको कवर रखना। ये सभी तरीके से हम डिजीज़ को स्प्रेड होने से बचा सकते हैं और आपके अदर फैमिली मेम्बर्स को भी बचा सकते हैं। यही एक इसका तरीका है जो इसका प्रिकॉशंस के रूप में हम यूज़ में ले सकते हैं। आपको यदि ये मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके ज़रूर जाइए। Thank you. और यदि आपको आगे भी ऐसे वीडियो चाहिए तो एक अच्छे से कमेंट के साथ हमें प्रोत्साहन दें। Thank you.